पहली नजर में तुमने उसे पसंद कर लिया और उसने तुम्हें और इस लवट फोसाइड को तुम महबत कह रहे हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंकि यार पहली नजर में तो हमें अंटीक चीज़ भी पसंद आ जाती है पर हम उसे घर में रखते हैं दिखावे के लिए बस क्योंकि देर रात तक तुम दोनों धेर सारी बाते करते हो और इसे तुम महबत समझते हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंकि यार अकेले पन के मारे तो दो अंजान मुसाफिर भी एक दूसरे से बात करी लेते है अर अगर किसी लड़की को देखके वो तुमारा हाथ पकड़ लेती है और किसी लड़के को देखके तुम उसका और इस क्यूट जैलेसी को तुम महबत कह रहे हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंकि यार परिंदों को पकड़ा जाता है पिंजरों में कैद करने के लिए उना आजाद करने के लिए नहीं बस क्योंकि आप तुम दोनों एक दूसरे की बातों को समझ पा रहे हो और इसे तुम महबत कहते हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंकि याद रख नहीं चाहिए होता। अरे बस क्यूंकि तुम उसके इंस्टा स्टोरीज को और वो तुम्हारे स्नाप स्टोरीज का हिस्सा बन चुकी है और इसे तुम महबबत कह रहे हो तो हो सकता है तुम गलत हो। क्यूंकि अरे महबबत को फिल्टरों के साथ सेफ नहीं किया जाता हो। उसे बस उसी लम्हे में जिया जाता है। हा लेकिन। लेकिन अगर जिस्मों में उलजने से पहले तुम उसकी जुलफों में उलजना चाहते हो। अगर उसके कपड़ों के बेपर्दा होने से पहले तो में अपने सारे राज उसके साम में खोल दिये और उसने भी अपने सारे डर का जिकर तुम्हारे साम में कर दिये अगर उसका हर आसू तुम्हारे ही कमीज पे बैता हो और तुम्हारे मुसकान की वजा उसकी नादानिया ही हो तो शायद शायद नहीं यार यही प्यार है अगर अगर यह प्यार तुम्हें मिल गए तो इसे पकड़ लो जगड़ लो गले लगा लो और जहां मौका मिले बस इसे कहते रहो कि तुम इसे कितना पहर करते हो क्योंकि ऐसी मोहबबच से मुलाकात होने में जिन्देगी का एक काफी लंबार सा बीच जाता है